झटपट दुकान स्टोर बनाने से आपके स्टोर को हर घर तक ले जाने तक। बिग ब्लिस, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
मध्य प्रदेश के बैतूल जिले में पिछले 15 दिनों से लगातार हो रही वर्षा के कारण अब खरीफ सीजन की मुख्य फसल सोयाबीन समेत अन्य पर संकट मंडराने लगा है। जल भराव वाले खेतों में सोयाबीन, मक्के के पौधों में जड़ सड़न शुरू हो गया है और फसलें पीली हो रही हैं। मक्का, धान और गन्नों की फसल में पैदावार थम गई है। ऐसे में अच्छी पैदावार की उम्मीद लगाए बैठे किसान चिंतित हो रहे हैं। वहीं बता दें कि सोमवार को हल्की वर्षा जारी रही। इसके बाद आसमान पर काले बादल तो छाए रहे पर वर्षा नहीं हुई है। इस बार जिले में 4,56,000 हेक्टेयर रकबे में सोयाबीन, मक्का, धान, उड़द, तुअर समेत अन्य खरीफ फसलों की बुआई की गई। सबसे अधिक रकबा सोयाबीन का है और लगातार वर्षा से उस पर ही खतरा बढ़ रहा है। समय पर मानसून की दस्तक हो जाने से जिले में 15 से 20 जून तक खरीफ फसलों की 90% बुआई हो गई है। वहीं 35 दिन से अधिक अवधि की फसल हो जाने के बाद भी पौधों में पैदावार ही नहीं हो पा रही है। वहीं सोयाबीन की बुआई के बाद से ही लगातार वर्षा जारी है, इससे पौधों में वृद्धि ही नहीं हो पा रही है। सोयाबीन की अधिकांश किस्में 90 से 100 दिन में पकने की अवस्था में पहुंच जाती है। वर्तमान में फसल 30 से 40 दिन की हो गई है, लेकिन अब तक 10 से 15 इंच का ही पौधा बन पाया है। अब वर्षा का दौर नहीं थमा तो कुछ दिन के बाद फसल में फूल लगने की अवस्था आ जाएगी और पौधा छोटा रहने से पैदावार आदि से भी कम होगी। मक्के की खेती करने वाले किसान ने बताया कि इस बार लगातार वर्षा जारी रहने से मक्के के अंकुरण के बाद खाद नहीं दे पाए हैं। इसके साथ ही खेतों में लगातार पानी भरा रहने से पौधों की पत्तियां भी पीली पड़ गई हैं। वर्षा जारी रहने से खरपतवार पर भी नियंत्रण नहीं हो पा रहा है। वहीं मक्के के पौधे की बढ़वार न होने पाने के कारण पैदावार पर खासा असर पड़ जाएगा। बुआई के बाद किसानों को उम्मीद थी कि मौसम खुलने पर खाद डालने का मौका मिल जाएगा, लेकिन लगातार वर्षा जारी रहने से किसान हाथ पर हाथ धरे बैठे रहने के लिए मजबूर हो रहे हैं। वहीं बता दें, जिले में इस बार मक्के का रकबा कम हो गया है और किसानों ने सोयाबीन के बढ़ते दामों को देखकर अधिक रकबे में बुआई तो कर दी, लेकिन वर्षा के कारण अब तक फसल खराब हो रही है। वहीं बता दें कि एक किसान ने बताया कि सोयाबीन की बुआई के बाद से लगातार वर्षा हो रही है, इससे जड़ सड़न बढ़ रहा है, खेतों में पानी भरा हुआ है और पौधों की बढ़वार भी नहीं हो रही है। वर्षा जारी रहने के कारण खेतों में चलना भी मुश्किल हो रहा है। किसान लाख प्रयास कर भी ले तो जमा हुआ पानी बाहर नहीं निकाल पा रहे हैं। पौधे लगातार पानी में डूबे हुए हैं और इससे खासा नुकसान पहुंचने की आशंका बनी हुई है।
Bureau report, Market Times TV.
आपके प्रोडक्ट बेचने से आपकी सेल बढ़ाने तक। बिग ब्लिस, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।